अस्सलामुअलैकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? तो व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए कुछ Mufeed Gharelu Totkay लाई हूँ, जो कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। तो सबसे पहले उन लोगों के लिए कि जो बादामों को बहुत पसंद करते हैं और अगर आप बादाम को ज़्यादा लंबे अरसे के लिए महफूज करना चाहते हैं तो जिस बर्तन में बादाम हों, आप उस जार में, उस बर्तन में एक चम्मच शक्कर डाल दें जिसमें बादाम रखे हों। तो शक्कर डालने से बादाम बहुत दिनों तक महफूज हो जाएंगे। इसी तरह है कि दही जमाने से कबल दूध को उबाल लें और इसमें दो सब्ज़ मिर्च डाल दें। इससे क्या होगा कि दही जल्दी भी जमेगा और सख्त जमेगा, यानी कि दही में पानी नहीं होगा। नेक्स्ट है कि रात को सोने से कबल तीन चम्मच खाने का सोडा पानी में, पानी से भरे हुए टब में डाल दें और सुबह इस पानी से बाथरूम धो लें। तो उसका क्या फ़ायदा होगा कि आपके बाथरूम चमक जाएंगे और उनकी स्मेल भी ख़त्म हो जाएगी। इसी तरह है कि खाने का एक चम्मच सोडा लें, नमक और सुहागा, यानी कि बराबर मिकदार में ये तीनों चीज़ें लें और इन्हें किसी बोतल में रख लें। तो क्या करें कि रोज़ाना इससे आप दांत साफ़ करें। इससे आपके दांतों की पीलाहट ख़त्म हो जाएगी, आपके दांतों का पीलापन ख़त्म हो जाएगा और आपके दांत सफ़ेद होकर साफ़ हो जाएंगे। तो ये बहुत आसान छोटा सा एक टोटका है, छोटी सी टिप है आपके दांतों को साफ़ करने की। इसी तरह हमारे पास दांतों की सफाई के लिए कुछ और भी बहुत अच्छी टिप्स हैं, तो मैं आपको बताती हूँ। इसी तरह व्यूअर्स, दांतों के लिए एक और छोटी सी टिप है कि सरसों के तेल में एक चाय का चम्मच नमक मिलाकर दांतों पर लगाने से दांत सफ़ेद हो जाते हैं। इससे भी दांत बहुत अच्छी तरह साफ़ होते हैं। और इसके अलावा खुश्क लीमू के छिलकों का सफ़ूफ बना लें, यानी कि लीमू के छिलके लें और उन्हें खुश्क करके बारीक पीस लें। जब वो सफ़ूफ बन जाए तो उसमें नमक मिलाकर दांत साफ़ करें। इससे दांतों का मैल ख़त्म हो जाएगा और दांत मोतियों की तरह साफ़ हो जाएंगे। तो ये थोड़ी सी टिप्स थी जो यकीनन आपकी डेली की रूटीन में काम आएंगी। और मेरी वीडियो को बताइएगा कि आपको कैसी लगी। मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट किसी भी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।
तो अपनी दुआओं में याद रखिएगा। व्यूअर्स, अपना ख़्याल रखिए। इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।